नमस्कार, आपका स्वागत है। आपके साथ मैं आकांक्षा राजपूत। Dhanteras दो शब्दों से मिलकर ये शब्द बना है। धन, जिसमें हम कह सकते हैं समृद्धि और संपत्ति। तेरस का मतलब है हिंदू कैलेंडर की तेरहवीं तिथि। इस दिन भगवान धन्वंतरी की पूजा की जाती है। कैसे आप पूजा कर सकते हैं, क्या कुछ विशेष उपाय हो सकते हैं Dhanteras के दिन, किन बातों का आपको ख्याल रखने की जरूरत है, यही सब हम आज जानने की कोशिश करेंगे इस खास पेशकश के जरिए। इस वक्त हमारे साथ एक खास मेहमान यहाँ पर मौजूद हैं, पंडित राजकुमार शास्त्री जी हमारे साथ मौजूद है। बहुत स्वागत है पंडित जी आपका।
जी, बहुत प्रणाम।
Dhanteras चूंकि देखिए दिवाली की हम बात करें, बहुत खास और महत्वपूर्ण त्योहार होता है हिंदू धर्म का। शुरुआत Dhanteras से होती है और सबसे पहले आपसे मेरा सवाल Dhanteras को लेकर यही कि आज के दिन का विशेष महत्व और किस तरह से पूजा आज की जा सकती है।
जी देखिए आकांक्षा जी, आपने धन त्रयोदशी की बात की है। भारतीय सनातन धर्म में धन त्रयोदशी का पर्व कार्तिक महीने की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि में आरंभ होता है, मनाया जाता है। अब आप यह समझ लीजिए कि यहीं से दीपावली का पावन पर्व आरंभ होता है, जो कि पांच दिन तक चलता है। धन त्रयोदशी में जो दीपावली में भगवान गणपति, भगवान कुबेर और देवी लक्ष्मी का पूजन किया जाता है, धन त्रयोदशी के दिन ही ये सभी खरीद करके बाजार से घर लाए जाते हैं और दीपावली में उनकी स्थापना की जाती है। शास्त्र कहते हैं कि धन त्रयोदशी का, दीपावली का यह पंच दिवसीय जो पर्व है, यह धन्वंतरी के साथ में जुड़ा है। धन्वंतरी आयुर्वेद के प्रवर्तक हैं और समुद्र मंथन के समय अपने हाथ में कलश, अमृत कलश लेकर के धन्वंतरी प्रकट हुए और यह स्वास्थ्य की वृद्धि करने वाले हैं। धन्वंतरी के साथ में धन त्रयोदशी के दिन कुबेर का पूजन भी किया जाता है। विशेष रूप से जो धन त्रयोदशी है, यह खरीदारी का पर्व है। नई वस्तुएं अपनी राशि के अनुसार आप सोना खरीद सकते हैं, कपड़े खरीद सकते हैं, नया वाहन खरीद सकते हैं, गाड़ी मकान खरीद सकते हैं, दुकान खरीद सकते हैं या किसी भी नए कार्य का आरंभ भी कर सकते हैं। जो आपकी राशि के ग्रह हैं, यह उसके आधार पर आपको खरीदारी करनी चाहिए।
और उसका मुहूर्त होता है, जिस मुहूर्त में ये सारी वस्तुएं खरीदी जाती हैं। इस प्रकार से धन त्रयोदशी हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखती है। और भगवान जो कुबेर देवता है, जो धनाध्यक्ष हैं, भगवती लक्ष्मी के मैनेजर हैं, धन के मैनेजर हैं, उनका पूजन भी धन त्रयोदशी में किया जाता है।
तो देखिए, आज के दिन का बहुत विशेष महत्व होता है। पंडित जी, पूजा किस तरह से करनी चाहिए, क्या-क्या सामग्रियों की जरूरत होती है पूजा करने के लिए?
पहले मैं आपको बतलाता हूं कि धन त्रयोदशी का मुहूर्त क्या है। तो आप यह समझ लीजिए कि 2024 में 29 अक्टूबर को धन त्रयोदशी तिथि मनाई जाएगी और धन त्रयोदशी दस बज करके इकतीस मिनट में त्रयोदशी तिथि का आरंभ होगा। उसके उपरांत इसका जो पूजन का सामग्री खरीदने का मुहूर्त है वह एक बज करके तेरह मिनट से आरंभ होगा और सायंकाल में पांच बजकर तेरह मिनट तक ये रहेगा। इसके बीच में आप बाजार से सामग्री खरीद सकते हैं। इसके अतिरिक्त सायंकाल का जो गोधूली समय है वह साढ़े पांच बजे से आरंभ होकर के आठ बजकर ग्यारह मिनट तक रहेगा। यह धन त्रयोदशी का दूसरा मुहूर्त है। एक बात का ध्यान रखें, जो भी वस्तु आप बाहर से बाजार से अपने घर के लिए चाहे बर्तन खरीद करके लाते हैं तो खाली बर्तन लेकर के घर ना आए। उस बर्तन के अंदर कुछ मिठाई, खील बतासे या कोई भी वस्तु उसके अंदर डाल करके लाएं। खाली बर्तन घर में लाना नहीं चाहिए। और सबसे बड़ी बात है, मंदिर की आप इस दिन स्थापना करेंगे। अखंड दीप जो पांच दिन तक जलने वाला दीपक है वह धन त्रयोदशी से आरंभ होता है। छोटे छोटे दीपक आप अपने घर के हर कोने में जलाएंगे और भगवती जो आपके घर में मंदिर में विराजमान भगवती देवी हैं, लक्ष्मी का जो चित्र, गणेश और लक्ष्मी का चित्र स्थापित है, उनके सामने आपने चार मुख का दीपक जलाना है। और चार मुख का दीपक वह शुद्ध घी का, देसी घी का जलाना है। और उसके साथ ही उसमें जो बत्ती लगानी है, यह भी विशेष ध्यान देने की बात है कि उसमें रुई की बत्ती ना लगा करके मौली की बत्ती बना करके लगाना है। और वह पांच दिन तक अखंड दीपक जलता रहना चाहिए। इससे आपके घर का वास्तु दोष दूर होगा और घर में समृद्धि की का आगमन होगा। इसके साथ ही घर के पारस्परिक मन विचार में एकता होगी, घर में शांति आएगी और समृद्धि की वृद्धि निरंतर होती रहेगी। यह पाँच दिन तक किया गया जो अनुष्ठान है, इसमें आचार, विचार, खान पान, रहन सहन इत्यादि का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए।
तो क्या कोई विशेष उपाय भी आज के दिन किया जा सकता है?
जी देखिए, मैं आपको बतलाता हूं, जिस प्रकार मैंने पहले भी आपको बतलाया कि धन त्रयोदशी से ही दीपावली का पर्व आरंभ होता है। यह पंच दिवसीय पर्व है। ऐसी स्थिति में यदि आपको धन की आवश्यकता है तो आप देवी तुलसी के पास में घी का दिया अवश्य जलाएँ। यदि आप अपनी जन्म कुंडली के ग्रहों से परेशान हैं, ऐसी स्थिति में पीपल के पास में पाँच दिन तक आपको दिया जलाना चाहिए। उससे आपके कुंडली के जो प्रतिकूल ग्रह हैं उसमें अनुकूलता आएगी, सकारात्मक की वृद्धि होगी, कुंडली के ग्रह दोषों से निजात मिलेगी। यदि आप किसी प्रकार से ऐसा ही स्थिति है कि आपका धन कहीं रुका हुआ है और वह धन वापस नहीं आ रहा है, तो आपको बेल पत्र, बेल फल के पास में जाकर के और बेल वृक्ष के पास दिया जलाना चाहिए। उसमें भगवान शिव का वास होता है, भगवती पार्वती जी का वास होता है और माता लक्ष्मी का निवास भी होता है। ऐसा करने से भगवान शंकर की कृपा आपको प्राप्त होगी और आपका रुका हुआ धन वापस आ जाएगा।
पंडित जी, कौन-कौन सी वो बातें हैं जो ध्यान रखने की सभी को जरूरत है, चाहे पूजा के टाइम हो या फिर कौन से रंग के कपड़े पहनकर पूजा अर्चना करनी चाहिए Dhanteras के दिन?
देखिए, हमारे शास्त्रों में रंग का बहुत विशेष महत्व होता है। आपने बहुत सुंदर प्रश्न किया है। शास्त्र में काले वस्त्र और नीले वस्त्र धारण करके, क्योंकि यह तमोगुण की वृद्धि करने वाले रंग हैं, इनका परहेज करना चाहिए पूजा के समय में। इसके अतिरिक्त आप लाल वस्त्र अथवा पीले वस्त्र धारण करके भगवती लक्ष्मी का पूजन करेंगे, उससे आपको विशेष लाभ प्राप्त होगा। चूंकि अमावस्या के दिन दीपावली का पर्व मनाया जाता है और उस दिन अमावस्या तिथि होने के कारण पितरों का पूजन भी किया जाता है और पितरों का पूजन कुतुब काल अर्थात मध्याह्न काल में किया जाता है। पितृ देवताओं का पूजन करने के लिए आपको सफेद वस्त्र धारण करना चाहिए और सफेद पुष्पों का ही पूजा में प्रयोग करना चाहिए। साथ में आप पितरों का तर्पण भी कर सकते हैं। ब्रह्मस्तर्पित तर्पयन्ताम, विष्णुस्तर्पयन्ताम, रुद्रस्तर्पयन्ताम, इस प्रकार से तर्पण करके और आप भगवती अपने लक्ष्मी की कृपा, क्योंकि पितरों का तर्पण करना इसलिए आवश्यक है क्योंकि पितरों की कृपा के बिना भी धन की प्राप्ति नहीं होती। संतान और धन पितरों की कृपा से ही प्राप्त होती है।
तो कौन-कौन सी वो बातें हैं पंडित जी जो आज के दिन ख्याल रखने की जरूरत है, क्योंकि कई बार होता है कि पूजा के टाइम पर लोग गलतियां कर बैठते हैं, तो वो कौन-कौन सी गलतियां हैं जिनसे बचने की जरूरत है?
देखिए, शास्त्रकार यह कहते हैं कि जब आप कोई अनुष्ठान लेते हैं तो उस अनुष्ठान के लिए आपको अपने खान पान पर प्रयास करके नियंत्रण करना चाहिए। तमोगुणी वस्तुओं का भोजन जो है नहीं ग्रहण करना चाहिए, प्याज है, लहसुन इत्यादि का परहेज करना चाहिए। साथ में रहन सहन का परहेज करना चाहिए, ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, संभव हो सके तो भूमि पर शयन करना चाहिए। इसके बाद व्यर्थ की वार्तालाप नहीं करना चाहिए, असत्य भाषण से बचना चाहिए, जितना कम हो सके उतना कम बोलना चाहिए और इन पांच दिनों में भगवती की साधना करनी चाहिए। यह तंत्र साधना के दिन भी कहलाते हैं, जो रात्रि का समय है जिसको महान शीतकाल कहते हैं, यह तंत्र साधना का दिन समय होता है। इसलिए पंच, पंच दिवसीय दीपावली में तंत्र की साधना, तंत्र का मतलब वो काले वस्त्र पहनकर डराने वाला नहीं है। तंत्र के कुछ मंत्र हैं जो कि तंत्र का अर्थ होता है अत्यंत शीघ्र कृपा करना। देवताओं की पूजा यंत्र, तंत्र और मंत्र त्रिगुणात्मक रूप में की जाती है। तो आप यंत्र में दीपावली का पूजन करेंगे और तंत्र की साधना धन त्रयोदशी से आरंभ होती है, जो कि महान शीत काल में, रात्रि काल में की जाती है।
तो आज के दिन कुछ ऐसी चीजें भी पंडित जी बताइए जो लोग दान कर सकते हैं और वो बहुत लाभकारी हो जिंदगी के लिए।
जी देखिए, शास्त्रों में दान की बहुत बड़ी महिमा कही गई है, लेकिन यह ध्यान रखें, उपहार के रूप में आप कोई वस्तु अपने प्रियजनों को भेंट कर सकते हैं, लेकिन यह पांच दिन धन त्रयोदशी से लेकर के भाई दूज तक ना तो कर्ज लेना चाहिए और ना ही किसी को कर्ज देना चाहिए। कर्ज लेने और कर्ज देने दोनों से परहेज करना चाहिए, यह विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। दान के लिए दान अपना श्रद्धा भाव समन्विता, श्रद्धा के अनुसार आप दान उपहार के रूप में कुछ भी वस्तु दे सकते हैं, उसमें कोई ऐसा नहीं होता है कि क्या देना है क्या नहीं देना। हाँ, यदि आपकी कुंडली में ग्रहों का दोष है, कुंडली के ग्रहों के दोष निवारण के लिए यदि आपका बृहस्पति खराब है तो हल्दी का दान कर सकते हैं। यदि आपकी कुंडली में शनि खराब है तो काले तिल तेल, काली मिर्च अथवा लौंग का दान कर सकते हैं। यदि आपकी कुंडली में चंद्रमा या शुक्र की स्थिति ठीक नहीं है तो आप खील और बतासे का जो है ये वितरण कर सकते हैं, दान कर सकते हैं। यदि आपकी कुंडली में सूर्य ठीक नहीं है तो लाल मिर्च का दान कर सकते हैं, क्योंकि लाल मिर्च का संबंध सूर्य के साथ में है। तो इस प्रकार से अन्यथा अपने भाव के अनुसार वस्त्र इत्यादि, यह बात विशेष ध्यान से रखें कि जब आप धन त्रयोदशी के दिन कोई वस्तु बाहर खरीदने जाते हैं तो अपने घर के बड़े बुजुर्गों के लिए वस्त्र जरूर लेकर के आएं और उनको उपहार रूप में भेंट करें, उनका आशीर्वाद अवश्य लें।
क्या कोई विशेष मंत्र भी है जिसका जप कर सकते हैं आज के दिन पूजा करते हुए, या फिर दिन में अगर कई लोग हैं कि बाहर हैं, काम में बिजी हैं, वो पूजा ना कर पाए, तो ऐसे में क्या करना चाहिए उन लोगों को?
देखिए, सबसे पहले आपने मंत्र की बात पूछी है। धन त्रयोदशी से आरंभ करके भाई दूज तक एक मंत्र है जो मैं आपको दे रहा हूं। यह यक्षराज कुबेर देवता नहीं है, यक्ष है, लेकिन उनकी पूजा भी देवताओं की पंक्ति में की जाती है और भगवती लक्ष्मी के धन के रखवाले हैं, धन के अध्यक्ष हैं। उनका मंत्र है ओम यक्षाय कुबेराय वैश्रवणाय धन धान्याधिपतये धन धान्य समृद्धि में देही देही दापय दापय स्वाहा। इस मंत्र का जाप आप कमल दाने के कमल गट्टे की माला में करें और घी में कमल गट्टे मिला करके इसी मंत्र से 108 आहुतियां 5 दिन तक लगातार करें। आपके घर में पूरे एक वर्ष तक धन की कमी नहीं रहेगी। और इसके साथ एक मैं स्तोत्र बतलाता हूं जो देवराज इंद्र के द्वारा भगवती लक्ष्मी का स्तवन किया गया, उसको कहते हैं लक्ष्मी अष्टकम। इस लक्ष्मी अष्टकम का पाठ 5 दिन तक 11 आवर्तन करने से विशेष देवी की कृपा प्राप्त होती है। वह मंत्र मैं कुछ आपके सामने उच्चारण करके सुनाता हूं। ओम नमस्तेस्तु महामाये श्रीपीठे सुरपूजिते शंख चक्र गदाहस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते। ओम नमस्ते गरुडारूढ़े कोलासुरभयंकरी सर्व पाप हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। सर्वज्ञे सर्ववरदे सर्वदुष्ट भयंकरी सर्वदुःख हरे देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। सिद्धि बुद्धि प्रदे देवी भुक्ति मुक्ति प्रदायनी मंत्रमूर्ते सदा देवी महालक्ष्मी नमोस्तुते। यह भगवती महालक्ष्मी अष्टकम के मंत्र हैं और इनका प्रतिदिन पांच, पांचों दिन पंच दिवसीय दीपावली में ग्यारह आवर्तन करने से धन धान्य से घर भर जाता है।
पंडित जी, आज के दिन होते हैं कि कई लोग बहुत सारी चीजें घर पर लेकर आते हैं जो बहुत शुभ मानी जाती हैं, तो कौन-कौन सी वो सामग्रियां हैं जो शुभ हो सकती हैं जो Dhanteras पर घर लाना चाहिए?
देखिए, सामान्य रूप से जो है वस्त्र आप खरीद सकते हैं, घर की सफाई के लिए झाड़ू खरीद सकते हैं, नमक खरीद सकते हैं और बर्तन खरीद सकते हैं। यह सामान्य रूप से यदि आपके पास संपन्नता अधिक है तो आप सोना खरीद सकते हैं, चांदी भी खरीद सकते हैं, लेकिन प्रयास करके स्टील के बर्तन नहीं खरीदना चाहिए। और पूजन की सामग्री आपको जो दीपावली की पूजन की सामग्री है वह खरीदना चाहिए। भगवान लक्ष्मी गणेश जी के जो यंत्र हैं, मूर्ति हैं, यह सब खरीद करके धन त्रयोदशी के दिन ही अपने घर में लाया जाता है।
तो क्या आज के दिन कोई विशेष नक्षत्र या फिर ग्रह का भी ध्यान रखने की जरूरत है?
नहीं, देखिए क्या है कि धन त्रयोदशी नक्षत्र तो उसमें कोई भी आ सकता है।
हम्म।
मुख्य रूप से इसमें तिथि की प्रधानता है। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि में ही धन त्रयोदशी का पर्व मनाया जाता है। इसमें नक्षत्र तो दूसरा भी आ सकता है, स्वाति भी आ सकता है, चित्रा भी आ सकता है, अश्विनी भी आ सकता है, क्योंकि नक्षत्रों की गणना सत्ताईस ही है और तिथियों की संख्या तीस है। तो इस प्रकार से दोनों में सामंजस्य बैठेगा नहीं कि हर वर्ष वही नक्षत्र आना चाहिए, इसलिए वह संभव नहीं होता है।
अगर राशियों के हिसाब से देखा जाए पंडित जी, इस बार Dhanteras कितना शुभ रहने वाला है?
देखिए, राशियों की दृष्टि से हमेशा कोई भी राशि शुभ नहीं चलती है। हमेशा कुछ राशियों पर अन्य ग्रहों का प्रभाव भी होता है। वर्तमान समय में शनि का प्रभाव कुंभ राशि पर है और वह मकर राशि को भी प्रभावित कर रहा है और मीन राशि को भी प्रभावित कर रहा है। शनि की साढ़े साती और ढैया से प्रभावित हैं। कुछ राशियां जिनमें अन्य ग्रहों बृहस्पति का गोचर चल रहा है, तो यहाँ पर चंद्रमा सवा दो दिन में एक राशि पार करता है। सूर्य जो है वह एक अंश प्रतिदिन गति करता हुआ तीस दिन में एक राशि को पार करता है। बृहस्पति एक वर्ष एक राशि में लगाते हैं और शुक्र हैं, बुध हैं, यह पैंतालीस दिन में एक राशि को पार करते हैं। राहु डेढ़ वर्ष तक एक राशि में रहता है, शनिदेव ढाई वर्ष रहते हैं। तो इसलिए राशियों पर आज कुछ और फल है, कल कुछ और फल होगा। यदि मैं फलादेश कर दूं कि अब से लेकर के अगली दीपावली तक यही रहेगा, तो वह जनता के साथ में धोखा करने वाली बात है।
बिल्कुल पंडित जी, लेकिन अगर स्वास्थ्य संबंधी किसी को कोई प्रॉब्लम है तो Dhanteras के दिन क्या कोई विशेष उपाय कर सकते हैं?
जी, ये आपने बहुत सुंदर प्रश्न किया है कि किम सौख्यम नित्यम रोगिता जगति संसार में सुखी कौन है जिसका स्वास्थ्य उत्तम है। ऐसी स्थिति में धन त्रयोदशी से आरंभ करके भाई दूज तक कम से कम 11 माला हो सके तो महामृत्युंजय मंत्र का जाप अवश्य करना चाहिए। और यदि आपको अभ्यास है पाठ करने का तो रोगान शेषा न पहंसि तुष्टा रुष्टा तु कामान सकलान भीष्टा त्वामाश्रितानां न विपन्नराणां त्वामाश्रितामाश्रयतां प्रयान्ति। यह दुर्गा सप्तशती का मंत्र है जो कि मार्कंडेय पुराण से लिया गया है और इस मंत्र का दुर्गा सप्तशती के प्रथम अध्याय से लेकर त्रयोदश अध्याय तक संपुट लगा करके पाठ करने और अंत में इसका हवन करने से असाध्य रोग से भी छुटकारा मिल जाता है।
तो देखिए, स्वास्थ्य संबंधी क्योंकि कुछ उपाय अगर कोई करना चाहता है या लंबे वक्त से परिवार में कोई बीमार है तो ये उपाय कर सकता है। अगर नौकरी के लिहाज से देखा जाए Dhanteras पर तो ये दिन कितना शुभ रहने वाला है, क्योंकि कई बार होता है कि लोग बहुत ज्यादा जद्दोजहद करते हैं लेकिन नहीं नौकरी लग पाती, तो ऐसे में कोई विशेष उपाय अगर आप बता पाए।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि ग्रहाधीनम जगत सर्वा, यह पूरा अंड पिंड ब्रह्मांड ग्रहों के अधीन में है। यदि आपकी कुंडली में नौकरी छूटने का योग है तो ग्रह अपना प्रभाव देगा और नौकरी छूटेगी। ग्रह में यदि आपकी कुंडली में योग है कि अब नौकरी लगने वाली है तो वह भी लगेगी। ऐसी स्थिति में पूजा इत्यादि से कुछ मदद अवश्य मिलती है। और यदि आप की नौकरी को लेकर के आप परेशान हैं, बहुत दिनों से आप नौकरी ढूंढ रहे हैं और आपको नौकरी नहीं मिल रही है, ऐसी स्थिति में आपको किसी ज्योतिर्विद को अपनी कुंडली दिखा करके उस ग्रह की दशा अंतर्दशा में जो ग्रहों का योग चल रहा है या ग्रहों का जो गोचर चल रहा है, उस ग्रह के मंत्र का पुरस्चरण अनुष्ठान आपको करना चाहिए। और किसी ग्रह का प्रभाव सायंकाल में अनुष्ठान का विधान है, किसी का दोपहर काल में है, किसी का प्रातः काल में है। शनि इत्यादि जो राहु इत्यादि हैं, इनका अनुष्ठान का विधान सायंकाल में है। तो।